हरिओम। खूब सारे आशीर्वाद आप सबको। अपने भाग्य के सितारों को कैसे जगाएं, आज ही सबका सपना पूरा हो जाए, चाहे वो संसार में है चाहे अध्यात्म में है। बंद ताले हम कैसे खोलें अपनी किस्मत के, ग्रह दशों को दिशाओं को कैसे ठीक करें, जीवन का विकास कैसे करें। ये सारा हमारे ज्ञान की बातें हैं जो ऊंची उठने वाली। जो बड़े-बड़े संत हैं वो ज़मीन से आकाश की तरह कैसे पहुंचे हैं। एक इंसान युवक था, यंग था, सुकरात के पास पहुंचा। सोक्रेट जो है ये फिलोसफर था, बहुत बड़ा चाइनीज़ फिलोसफर। बीच नदी में वो नहा रहे थे। सुनिए ध्यान से, बहुत प्यारा है, आज ही आपकी आंखें खुल जाएंगी, बंद ताले किस्मत के खुल जाएंगे। वो दूर से देख रहा था और सुकरात ने समझा कुछ बात करना चाहता है। उसने बोला आ जाओ। वो धीरे धीरे डरते डरते आ रहा है। बोलता मुझे बात करनी है, मुझे सफलता का राज क्या है वो जानना है, भाग्य को चमकाना है। सुकरात ने कहा इधर आ जाओ। जैसे वो डलता गया पानी में उतर रहा था, धीरे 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 पानी कंठ तक आ पहुंचा था, जहां तक वो सोक्रेट खड़े थे। बोला मैं जानना, डरते डरते भूल रहा था, जानना चाहता हूँ कि मैं सफलता का राज क्या है। और मज़ेदार, मैं भी ऐसी हूँ, मत समझना मुझे ऐसा है, मुझे बहुत मज़ा आता है, निश्चय करके करोगे तो आप भी ऐसा करोगे। और सुकरात ने क्या करा, जब कंठ तक पानी आ चुका था उसने बोला मैं जानना चाहता हूँ सफलता का। उन्होंने झटके से उसको बालों से पकड़ा, दबा दिया पानी में और ऊपर बैठ गए। और उसे तैरना तो आता नहीं था। बोला मैं तो मौत का, मौत को अनुभव कर रहा हूँ, ये कोई पागल इंसान है, किसके पास आ गया मैं। गुड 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 वो गोते खा रहा था नीचे से, हाथों से नाखूनों से नोचने लगा, सुकरात को मारने लगा। सोचा ये तो मेरी, अब तो मेरी मौत तय है, अब तो मैं मर ही जाऊंगा। अपनी जितनी ताकत थी उसकी मन की, जितना खून था उसके अंदर, उसको एकत्र कर दिया, पूरी ताकत लगा के मन बुद्धि सब जोर से धक्का मारा और बोला ये क्या बदतमीजी है। सुकरात को उसने बोला मैं तो प्रश्न को का सम-, समझने आया था, समस्या का समाधान जानने आया था, मेरी तो मौत होने वाली थी। मैंने अपने प्राण मन सब इकट्ठा करके बेजोड़ कर दिया उनका। सुकरात ने फिर कहा, सुनिए ध्यान से सुनिए प्यारे बच्चों, कहा जब तुम पानी में डूब रहे थे तो ten percent, twenty percent, twenty five percent, fifty percent, ninety percent कितना तुमने जोर लगाया? बोलता मैंने हंड्रेड परसेंट पूरी शक्ति लगा दी थी।
सुकरात ने कहा जाओ, तुम्हारे क्वेश्चन का आंसर ये है, सफलता का राज ये है। जब इतनी ताकत तुम लगा दोगे तो हर फील्ड में तुम सफल हो जाओगे। ना हमारी अध्यात्म में लगती है, अगर भगवान जी मिले हैं डू और डाई, चाहे मेरा कितना भी मोह हो बच्चों में, घर में, जॉब में, मेरे मेरा फोकस सिर्फ Dada Lakshmi, Dada Lakshmi, Dada Lakshmi पे होना चाहिए। What she is saying, प्यार तो है ही है उनका, वो बोल क्या रही है कि ये कौन सा कैप्सूल खाना है मुझे। ऐसा जब होगा तब देखो, ऐसे सुकरात ने उस आदमी को सबक सिखाया। हम दस परसेंट बीस परसेंट लेके जगत भी जगदीश लेके लड्डू खा रहे होते हैं। सत्कर्म से हमारे भाग्य बनते हैं, अच्छे कामों से हमारा भाग्य बनता है, चार को जगाने से हमारा भाग्य बनता है। हमने और थोड़ी सत्कर्म बोला था। आपको पता है चंदन खुशबू नहीं देता है जब तक उसको घिसा नहीं जाए। घिस घिस कर तैयार किया जाता है। हीरे की चमक जब खान से आती है तो पत्थर होती है, और जब तक उसको नहीं घिसा जाता है तो वो नहीं चमकता है। इंसान का भाग्य कैसे चमकेगा, चाहे वो satsang में है चाहे संसार में है, जब तक वो परिश्रम नहीं करता, घिसता नहीं है। एक बार दो दोस्त थे और कोई पत्थर टूट तोड़ रहे थे, और एक ने एक हथौड़ा लगाया, देखा नहीं टूटा तो आराम की ज़िंदगी वाला इंसान है वो, उसने साइड पे रख दिया। दूसरे ने, हम मोबाइल चार्ज करते हैं, अपने को चार्ज नहीं करते हैं। देखा सब कैसा मज़ेदार चीज़ है जी। पत्थर को तोड़ने के लिए एक चोट, दो, तीन, चार, कितनी चोटें लगानी पड़ती हैं। नौवीं चोट पर अगर हम छोड़ दें तो क्या हुआ, वो टूटने को तैयार है, लेकिन हम हार गए और साइड पे बैठ गए कि मैं नहीं तोड़ सकता, अभी मन कमज़ोर हो गया। लेकिन जो इम्पॉसिबल का मीनिंग जानते हैं, इम माना आई, I am possible, मैं पॉसिबल हूँ, मैं कर, भगवान जी बोलते हैं ना, I can do everything, I can do, I am possible. और वो दसवीं चोट पत्थर को तोड़ गई। हम satsang आते हैं, छोटी छोटी परीक्षाओं से ही हम भाग जाते हैं। ये तो बाद में पता चलता कि ये परीक्षाएं थी हमारी क्लास की। हम प्रयास ही नहीं करते हैं, फिर देह देहासियों में, संसार में, उनमें लग जाते हैं। satsang छूट गया तो छूट गया, गुरु छूट गया, कोई और कर लेंगे, कोई बात नहीं। तो इससे काम थोड़ी चलता है। हारना नहीं है। हीरा घिसता नहीं तो किसी शोरूम में नहीं बैठा होता। कई लोग छोटे छोटे पापड़ बना के भी कहाँ के बड़े के बड़े शोरूम खोल दिए। गुलशन कुमार जो था जूस बेचने वाला, जो वैष्णो देवी का इतना बड़ा सिंगर बना था, जूस बेचने वाला था। जिंदगी में हर कोई प्रयास करता है। मेरा प्रयास हमारे ज्ञान में मोक्ष और मुक्ति का है। अगर रस पड़े हैं फिर उनको पूरा करो, फिर ये तो छोटे छोटे में रह गए।
अगर बोलो मैं छोटे गांव का हूँ, मैं छोटी बुद्धि का हूँ, मैं ये हूँ, रोते ही रहोगे। अरे उठो, सर्कस का शेर नहीं जंगल का बनना है। एक बार बहुत प्यारी कहानी है, सुनिए, आज ही आंखें खुल जाएंगी, आप बच्चों को भी ऐसा बनाओगे। एक बार क्या हुआ, एक गांव में सात भाई रहते थे। एक बार आपने वो पिक्चर भी देखी होगी, अमिताभ बच्चन की थी, सात भाइयों वाली, हेमा मालिनी उसकी वो बनती है, पता नहीं पत्नी बनती है अमिताभ बच्चन की। बाकी भाई सब निकम्मे थे, कुछ नहीं करते थे। नाम नहीं आ रहा मुझे याद, सात भाइयों वाली, शायद आपको याद आ जाए। अभी कहाँ ये चीज़ें याद आती हैं हमें। सातों भाई बहुत निकम्मे थे। तो बड़े भाई की शादी हो गई और वो औरत सोना चांदी जो भी बेचारी लेके आई थी, थोड़ा बहुत पैसे, और ये सारे के सारे देवर निकम्मे थे, कुछ काम नहीं करते थे। घर में एक भाभी आई तो खुश हो गए और उसका सामान आया तो और खुश हो गए कि अभी तो मज़ा है। ऐसी नौबत आई, एक एक चीज़ उस भाभी ने बेच डाली अपनी, जहाँ तक कि मंगलसूत्र को भी निकाल दिया कि चलो कोई बात नहीं, ये ठीक रहे। लेकिन जैसे जैसे भाभी ने ये सब करा तो उसने सोचा ये तो लोग सारे निकम्मे ही रह जाएंगे, क्या किया जाए, इनको परिश्रम का पानी कैसे पिलाया जाए, ये तो मुफ्त का माल खा के बिगड़ रहे हैं सारे, मुफ्त का माल खाने वालों में से हैं, मुझे कुछ करना होगा। तो उसने क्या करा, उसने बोला आज तो कुछ लेके आओगे तुम घर से, बाहर जाओ, हमेशा कुछ लेके आओ, खाली हाथ नहीं आना है। एक दिन सब कुछ ख़त्म हो गया किचन में, घर में। तो भाभी ने बोला, धक्का दिया पति को भी देवर को भी, बाहर जाइए चाहे और कुछ ना कुछ, खाली हाथ कभी मत आना। वो गए, वहाँ ताश वाश खेलते रहे बाहर, जैसे निकम्मे लोग बैठे होते हैं, कोई मेहनत नहीं की। भाभी समझ गई, उसने देखा ये लोग तो निकम्मे ही हैं। दूसरे दिन तो ज़बरदस्त उसने बोला कि आज तो तुम लोग खाली हाथ आओगे ही नहीं। पति को भी बोला, भाई देवरों को भी बोला। वो बोले क्या, वो खेलते रहे कांचा वगैरह ताश वगैरह गांव में खेलते रहे। लेकिन जब शाम को आया तो बोला भाभी डांटेगी, क्या करें। झाड़ियों में एक सांप पड़ा था, मरा हुआ सांप था, वही उठा के ले आए, चलो आज भाभी को मज़ा चिखाते हैं। तो क्या हुआ, दरवाजे पे आए, भाभी ने बोला क्या लेके आए, उसने बोला देखा मरा हुआ सांप है। भाभी को गुस्सा भी आया, उसने उन्होंने क्या करा, डंडे से छत पे फेंक दिया। उसने बोला छत पे फेंक दो। तो उधर क्या हुआ, गांव पूरे राज्य में महारानी का नौ लखा हार गुम हो गया। राजा ने बोला जो भी देगा उसको मैं एक लाख रुपया दूंगा, उसकी सारी माफियाँ कर देंगे सजाओं की। तो फिर ये भाभी जो थी सोचा चलो छत पर जाती हूँ, ये करके आती हूँ, सफाई करके आती हूँ, मरा हुआ सांप डाला था। तो वो झाड़ू लेके गई तो देखा, हैरान हो गई, सांप तो नहीं है लेकिन ये नौ लखा हार पड़ा है छत पे।
वो समझ गई कोई ना कोई पक्षी आया है जो ये मरा हुआ सांप ले गया और किसी का हार उसने फेंक दिया है। जब उसको पता चला तो उसने राजमहल में ऐसी ऐसी न्यूज़ है, उसने गांव के लोग भी लिए, पड़ोसी भी लिए, आई विटनेस लिए, देवर लिए, पति लिया, सबको लेके वहाँ पहुँची और राजा से उसने पूरी बात करी। हार तो बाथरूम से मिलना चाहिए था, तो ये इधर से कैसे मिला? तो उसने फिर बताया ऐसे कोई पक्षी हो सकता है जो उसको ले गया होगा और इधर इधर मरा हुआ सांप पड़ा था और ये छोड़ गया। तो राजा समझ गया कि ये बात सच है। तो उसने एक लाख रुपया दिया। देवर सारे खुश हो गए, पति खुश हो गए कि वाह ये तो मज़ा हो गया। फिर भाभी ने बोला तुम लोगों ने मजाक में भी अगर तुमने ये ऐसा काम करा है तो उसका ये फल निकलता है, लाख रुपया मिला है। अगर तुम सच्ची की मेहनत करोगे तो कहाँ तक पहुँचोगे। सोचो सातों भाई शांत हो गए। इतनी कामयाबी मिली उनको खाली मजाक में। सोचो हम कहाँ की कहाँ पहुँच सकते थे। दो रास्ते होते, एक आराम का रास्ता होता है, एक मेहनत का रास्ता होता है। आराम के रास्ते वाले को कोई पसंद नहीं करता, उसके पास कुछ नहीं है। तभी मैंने बोला सर्कस के शेर के पास आराम से खाना खा रहा है, मिल रहा है, उसकी क्या वैल्यू है। जंगल के शेर से सब डरते हैं। एक इन एक बच्चा पढ़ रहा है, ज़ीरो बल्ब है बेडरूम में, सोचा बल्ब नहीं है, चलो किताब लेके बंद करके सो गया। दूसरा क्या करेगा, हंड्रेड वाट का बल्ब लगाएगा और पढ़ाई करेगा। दो विकल्प हैं हमारे पास। अगर सफलता पानी है हमने, गुनगुने पानी से नहीं, उबलता हुआ पानी चाहिए हमको। प्लग पूरा जुड़ा हुआ होना चाहिए तभी प्रेस गर्म होगी। ऐसे गुरु से हम पूरे जुड़े हुए होने चाहिए। चंदन घिस घिस के बनता है, हीरा तब मेहनत करके ही चमकता है। तभी हमारी किस्मत भी साथ देती है हर चीज़ में। एक गांव में इतना पिछड़ा हुआ गांव था, तीस साल पुराना, कोई मेहनत नहीं करता था। आज सारा मेहनत के ऊपर ही है सब। वहाँ के लोग ना मेहनत करते थे ना कुछ। शहर में फिर एक बार शहर से कोई सीए पास करके आया, वहाँ की फिर उन्होंने देखा इतनी प्रोग्रेस हुई है, तो लड़के लड़कियाँ सब वहाँ के पढ़ लिखे बन गए और उस शहर का नंबर नंबर वन आने लगा। वो ज़िंदगी में हमने हार नहीं माननी है, चाहे हम आठ साल के चाहे अस्सी साल के हैं, कोशिश नहीं छोड़नी है। हमें मुक्ति की राह है, निर्वाण पद पाना है। लक्ष्य चाहिए हमें अपना, लक्ष्य से हम भटक गए हैं।
एक आदमी मंदिर में गया, बोला भगवान से प्रार्थना कर रहा था, भगवान मुझे कोई मेहनत नहीं करनी है, मुझे मुफ्त का खाना है बैठ के, क्या किया जाए, मेरे हाथों में पैसे की थैली हो और मेरे पाँव के नीचे गाड़ी हो। भगवान ने बोला तथास्तु। वो गाड़ी का कंडक्टर बना, हाथ में रुपयों की थैली है, पाँव के नीचे गाड़ी, चलता रहता है। तथास्तु में ये मिला उसको, बस कंडक्टर बन गया। दिन भर हाथ में दो दो रुपये, दो रुपये, दो रुपये टिकट के करता रहता है और पाँव के नीचे गाड़ी है। भगवान ने हमें हाथ पाँव सब कुछ दिया है, कर्म योग के लिए दिया है सब कुछ। हम कर्म योग में इच्छा शक्तियों को नहीं जगाते हैं। हरिओम, खूब सारे आशीर्वाद, गॉड ब्लेस।